देश भर में मौसम का मिजाज बदला बदला सा नजर आ रहा है। पहाड़ों पर बर्फबारी के चलते राजधानी दिल्ली और एनसीआर सहित सभी जगह सर्दी का असर नजर आ रहा है। उत्तर भारत के कई राज्यों में ठिठुरन महसूस हो रही है। दिल्ली में जहाँ सुबह सुबह घना कोहरा देखने को मिला तो वहीं तापमान में गिरावट भी दर्ज की गई, जिसकी वजह से सर्दी बढ़ गई। राजस्थान में भी सर्दी का अटैक एक बार फिर से जारी है। वहीं पंजाब और हरियाणा में शीतलहर का प्रकोप देखने को मिल रहा है। वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के चलते उत्तर भारत के कई हिस्सों में हल्की बारिश हो सकती है। हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड सहित पहाड़ी इलाकों में भारी बर्फबारी हो रही है। इस कारण उत्तर भारत में बर्फीली हवाएँ चल रही हैं। मौसम विभाग के अनुसार उत्तर प्रदेश, बिहार, पंजाब और हरियाणा में अभी सर्दी पड़ेगी। IMD के अनुसार अगले दो दिनों तक उत्तर भारत और मध्य के कई शहरों में तापमान दो से तीन डिग्री सेल्सियस कम हो सकता है। हालाँकि मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि अगले तीन दिनों तक मौसम में कोई खास बदलाव नहीं होने वाला। मौसम विभाग का ये भी कहना है कि थोड़ी देर की बारिश के बाद दिल्ली सहित हिमाचल, पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ में शीतलहर लौट आई है। मौसम विभाग के अनुसार उत्तर भारत में अगले दो दिनों तक 15 से 20 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएँ चल सकती हैं। मौसम पूर्वानुमान एजेंसी स्काईमेट के मुताबिक पश्चिमी विक्षोभ एक चक्रवाती परिसंचरण के रूप में उत्तरी पाकिस्तान और इससे सटे जम्मू संभाग और पंजाब पर बना हुआ है। वहीं उप हिमालयी पश्चिम बंगाल और आसपास के निचले स्तरों पर एक चक्रवाती परिसंचरण बना हुआ है। एक अन्य चक्रवाती परिसंचरण दक्षिण पूर्व मध्य प्रदेश और उसके आसपास है। इसके अलावा एक ट्रफ रेखा दक्षिण पूर्व मध्य प्रदेश पर बने चक्रवाती परिसंचरण से लेकर विदर्भ और मराठवाड़ा होते हुए उत्तरी आंतरिक कर्नाटक तक फैली हुई है। इन्हीं कारणों की वजह से देश की मौसमी गतिविधियों में बदलाव देखने को मिल रहे हैं। मौसम विभाग के मुताबिक अगले 24 घंटों के दौरान अरुणाचल प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश और बर्फबारी संभव है। वहीं पूर्वी असम, नागालैंड और मेघालय में हल्की बारिश हो सकती है। ओडिशा के तटीय इलाकों में भी एक या दो स्थानों पर हल्की बारिश संभव है। इसके अलावा उत्तर पश्चिम भारत में 15 से 25 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज सतही हवाएँ चलने की संभावना है। वहीं असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा के अलग अलग इलाकों में घना कोहरा छा सकता है। दिल्ली में बारिश का दौर जाने के बाद तेज धूप जरूर देखने को मिल रही है, लेकिन इसके बावजूद पहाड़ों से आने वाली बर्फीली हवाओं की वजह से तापमान में बढ़ोतरी दर्ज नहीं हो पा रही है। इसके चलते प्रदूषण में कमी आई है, जबकि ठिठुरन बढ़ गई है। वहीं पिछले कुछ दिनों से कोहरा भी कम देखने को मिल रहा है। एक चक्रवाती परिसंचरण के रूप में उत्तरी पाकिस्तान और इससे सटे जम्मू संभाग और पंजाब पर बना हुआ है। वहीं उप हिमालयी पश्चिम बंगाल और आसपास के निचले स्तरों पर एक चक्रवाती परिसंचरण बना हुआ है। एक अन्य चक्रवाती परिसंचरण दक्षिण पूर्व मध्य प्रदेश और उसके आसपास है। इसके अलावा एक ट्रफ रेखा दक्षिण पूर्व मध्य प्रदेश पर बने चक्रवाती परिसंचरण से लेकर विदर्भ और मराठवाड़ा होते हुए उत्तरी आंतरिक कर्नाटक तक फैली हुई है।